दोस्तों, स्क्रीन के ऊपर आप सभी जो फोटो देख रहे हो, यह फोटो चाइनीज मीडिया से लेकर सोशल मीडिया के ऊपर काफी ज्यादा वायरल हो रही है, क्योंकि इस फोटो में जिस भी हथियार का जिक्र किया गया है वो चाइना के लिए सबसे बड़ा खतरा होने वाला है। और इस फोटो के आने के बाद ऐसी कंफर्मेशन लग रही है कि भारत के लिए जो सबसे बड़ी सुरक्षा का सबसे घातक हथियार होने वाला है वो भारत के द्वारा बना लिया गया है। दरअसल स्क्रीन के ऊपर आप सभी एक और फोटो देख सकते हो, यह है भारत की अग्नि फाइव मिसाइल की रेंज, जो कि फोटो के माध्यम से बताई गई है कि भारत एशिया के अंदर कहां से कहां तक स्ट्राइक कर सकता है अपनी अग्नि फाइव मिसाइल के माध्यम से। इसकी रेंज 8000 किलोमीटर की है, ये आप सभी को पता है। परंतु अभी जो आप सभी मैप देख रहे हो स्क्रीन के ऊपर, यह है अग्नि फाइव नहीं, भारत की सबमरीन लॉन्च K5 मिसाइल की रेंज है, जिसमें आप साफ-साफ तौर पर देख सकते हो कि एशिया का चप्पा चप्पा इस मिसाइल की रेंज के अंदर है। और इस मिसाइल के आ जाने के बाद एशिया में कोई ऐसी जगह नहीं बचती है जो कि भारत की मार से दूर रहे। और सोशल मीडिया के ऊपर K5 मिसाइल की चर्चाएं इसलिए भी चल रही हैं क्योंकि भारत ने अपनी सेकेंड न्यूक्लियर एसएसबीएन यानी आईएनएस अरिघाट को अभी हाल ही में लॉन्च कर दिया है। और भारत का ऐसा प्लान है कि अगले साल भारत की तरफ से एस फोर श्रेणी की पनडुब्बियों को नौसेना में शामिल करना स्टार्ट कर दिया जाएगा और पहली सबमरीन भारतीय नौसेना को मिल भी जाएगी। और यहीं पर सबसे बड़ा पेंच है K5 मिसाइल को लेकर, क्योंकि हमारी आईएनएस अरिघंत और आईएनएस अरिघाट K5 मिसाइल को कैरी नहीं कर सकती हैं। K5 मिसाइल को कैरी करने के लिए हमें एस फोर श्रेणी की पनडुब्बियां चाहिए और जब यह पनडुब्बियां भारतीय नौसेना में शामिल होने लगेंगी अगले साल से, तो पूरी संभावना है कि भारत के पास K5 मिसाइल भी है और इसका परीक्षण डीआरडीओ ने किसी अंडरग्राउंड लॉन्चर के माध्यम से किया है, परंतु जानकारी खुलकर सामने नहीं रखी है दुनिया के सामने। और इसी कारण से जब इस प्रकार की फोटो सामने आ रही है तो चाइना की मीडिया की तरफ से भी भारत को सलाह दी जा रही है कि भारत अपने परमाणु हथियारों का जो उपयोग है वो जिम्मेदारी से करे और एक जिम्मेदार देश बनने की कोशिश करे।